Hi guys, welcome back to my channel. This is Sachin and I am a Salesforce developer. और आज के इस वीडियो में हम एक और एपेक्स ट्रिगर का Scenario Based Question डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपने क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। ठीक है, हमारा जो आज का क्वेश्चन है वो है create an apex trigger named this, ठीक है, on the opportunity object. The trigger should fire before insert और before update events. Implement logic to check the following conditions for opportunity with stage is equals to closed won. Ensure close date is not in the future. ठीक है, तो अगर हमारी जो अपॉर्चुनिटी है, अगर उसकी जो स्टेज है वो क्लोज्ड वन है तो जो उसकी क्लोज डेट है वो फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए। ठीक है, for opportunity with stage equal to close, ensure close date is in the past. मतलब अगर अपॉर्चुनिटी की जो स्टेज है वो अगर क्लोज लॉस्ट है तो उसकी जो क्लोज डेट है वो सिर्फ पास्ट में होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे क्या था, इन फ्यूचर में होनी चाहिए, और यहाँ पे क्या था, पास्ट में होनी चाहिए। ठीक है, फ्यूचर, ठीक है, और उसके अलावा ensure close date is not older than one year from the current date for all opportunities. अगर अपॉर्चुनिटी की जो स्टेज है अगर वो क्लोज वन नहीं है या फिर क्लोज लॉस्ट नहीं है, ठीक है, इन दोनों के अलावा अगर कोई और स्टेज है तो उसकी जो क्लोज डेट है, अपॉर्चुनिटी की जो अपॉर्चुनिटी की जो क्लोज डेट है वो आज की डेट से एक साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, not older than one year from the current date. ठीक है, if any of the condition are are not met, display an error message and prevent the opportunity from being saved. ठीक है, अगर इनमें से यहाँ पे नॉट नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा मेट। ठीक है, कि अगर इनमें से कोई भी कंडीशन मैट करती है तो हमें एरर जो मैसेज है वो डिस्प्ले करवाना है। ठीक है, अगर हमारी जो अपॉर्चुनिटी की स्टेज है वो क्लोज वन है और उसकी जो अगर क्लोज डेट है वो अगर फ्यूचर में है तो भी हमें जो है वो एरर डिस्प्ले करवाना है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है implement logic to check the following for opportunity with stage name close won, ensure close date is not in the future. ठीक है, अगर यहाँ पे बोल रहा है कि जो क्लोज डेट है वो फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अगर फ्यूचर में है तो हमें एरर मैसेज दिखाना है। Similar to close lost and other stages of other values of stage. ठीक है, चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा सबसे पहले अब यहाँ पे डेवलपर कंसोल में, और यहाँ पे मैं एपेक्स क्लास जनरेट करूँगा। ठीक है, तो एपेक्स क्लास जनरेट करने के लिए मैं सिंपल यहाँ पे जो हमारा ट्रिगर का नेम है, ठीक है, उसको कॉपी करूँगा और यहाँ पे यहाँ पे मैं इसका नेम लिखूंगा और यहाँ पे लिखूंगा हैंडलर। ठीक है, और इसको ओके करूँगा और यहाँ पे यहाँ पे मैं एक मैं मेथड डिफाइन करूँगा। ठीक है, पब्लिक पब्लिक स्टैटिक वॉइड, ठीक है, मेथड का नेम लेट से लिख देता हूँ चेक ऑप।
क्लोज डेट, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, ठीक है, इसमें मैं पास करूँगा list of new list of new opportunities जो हमारी इंसर्ट हुई हैं या अपडेट हुई हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखूंगा list of opportunity new OPP list, ठीक है। और यहाँ पे ये चेक करने के लिए कि हमारी जो अपॉर्चुनिटी अगर उसकी जो स्टेज है अगर वो अपडेट हुई है तो, ठीक है, अगर उसकी जो स्टेज है वो अपडेट हुई है तो, तो उस केस में भी वैसे हम अगर अपडेट हुई है तो भी हम चेक कर ही सकते हैं, ठीक है। तो हमें सिर्फ न्यू लिस्ट ऑफ अपॉर्चुनिटी चाहिए, यहाँ पे हमें ओल्ड मैप नहीं चाहिए, क्योंकि जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हमारी अपडेट हुई होंगी वो भी यहाँ पे हमें न्यू ओपीपी लिस्ट में मिल जाएंगी, और जो इंसर्ट हुई होंगी वो तो इसमें मिल ही जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं इसको सेव करता हूँ। अब मुझे एपेक्स ट्रिगर क्रिएट करना है। यहाँ पे मैं जाऊँगा न्यू में, एपेक्स ट्रिगर यहाँ पे लिखूँगा और यहाँ पे अपनी जो क्लास है, अपना जो ट्रिगर का नेम है उसको यहाँ पे लिखूंगा, और यहाँ पे एस ऑब्जेक्ट यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी कहाँ पे है, यहाँ पे, ठीक है, अपॉर्चुनिटी, इसको मैंने सबमिट कर दिया। तो duplicate value record with ID, okay, let's say कुछ और नेम दे देते हैं, ठीक है, पता नहीं क्यों नहीं चल रहा ये, कोई और नेम देना पड़ेगा हमें। Apex trigger, let's say opportunity validation, opportunity close date यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है, वैलिडेशन ट्रिगर, इसको सबमिट किया तो अब यहाँ पे हमारा जो है वो ट्रिगर है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। यहाँ पे बिफोर इंसर्ट और हमारा जो यहाँ पे चलेगा बिफोर अपडेट में, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे मैं लिखूंगा if trigger dot is is before, ठीक है, if trigger dot is before and उसके बाद यहाँ पे मैं लिखूंगा ट्रिगर डॉट इज इंसर्ट और ट्रिगर डॉट इज अपडेट, ठीक है। अगर हमारा जो ट्रिगर है वो इज इंसर्ट है या इज अपडेट है और उसका जो इवेंट है वो बिफोर है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करो, तो यहाँ पे मैं इस क्लास को, इस मेथड को कॉल कर लूँगा, ठीक है। इसको क्लास को कॉपी किया और यहाँ पे जो मेथड है इसको यहाँ पे कॉल कर लिया, ठीक है। और इसमें हम पास क्या कर रहे हैं, लिस्ट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे पास कर दूंगा ट्रिगर डॉट न्यू, ठीक है, क्योंकि ट्रिगर डॉट न्यू क्या करता है, लिस्ट रिटर्न करता है ऑफ रिकॉर्ड्स की, ठीक है। तो इसको सेव करता हूँ, तो हमारे जो एरर्स हैं वो यहाँ पे जा चुके हैं। अब हम अपना लॉजिक लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा सबसे पहले तो हर एक अपॉर्चुनिटी के ऊपर मैं यहाँ पे आइटरेट करूँगा फॉर अपॉर्चुनिटी ओपीपी, ठीक है, न्यू ओपीपी लिस्ट, हर एक अपॉर्चुनिटी के ऊपर आइटरेट करूँगा। और यहाँ पे मैं चेक करूँगा सबसे पहले इफ़, यहाँ पे लिखूँगा if OPP dot stage name is equals to is equal to closed won, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या, हमने यहाँ पे आ, क्या देखा था कि अगर हमारी अपॉर्चुनिटी की अगर जो स्टेज है अगर वो क्लोज्ड वन है, ठीक है, तो उसकी जो क्लोज डेट है वो फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए, ठीक है, वो फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं अपॉर्चुनिटी मेरा ऑब्जेक्ट है, इसकी फील्ड एंड रिलेशनशिप में जाता हूँ, जो क्लोज डेट है उसका जो ए पी एन नेम है उसको यहाँ पे मैं कॉपी कर लूँगा, ठीक है। तो विच इज़ क्लोज डेट है, तो इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे मैं लिखूँगा if stage is equal to stage name is equal to closed won, और यहाँ पे लिखूँगा and O P P dot close date. तो यहाँ पे क्या है कि अगर हमारी अपॉर्चुनिटी, अगर हमारी जो अपॉर्चुनिटी है अगर उसकी जो स्टेज है वो क्लोज वन है तो उसकी जो क्लोज डेट है वो फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए। फ्यूचर में का मतलब कि आज की जो करंट डेट है उससे ज़्यादा, उससे बड़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा क्लोज डेट ग्रेटर देन, ठीक है, यहाँ पे लिखूँगा date dot today, date dot today, ठीक है। अगर हमारी जो अपॉर्चुनिटी की जो स्टेज है अगर वो क्लोज्ड वन है, ठीक है, और उसकी जो क्लोज डेट है वो आज से ग्रेटर है, आज से बड़ी है, ठीक है, आज से बड़ी है, लेट से आज फोर्टीन्थ नवंबर है, ठीक है। अगर जो अपॉर्चुनिटी की जो क्लोज डेट है अगर वो ट्वेंटियथ ऑफ नवंबर है, ठीक है, तो ट्वेंटी ऑफ नवंबर आज की डेट से ये वाली डेट है, ठीक है, तो ट्वेंटी ऑफ नवंबर आज की डेट से बड़ी ही होगी। तो अगर ये कंडीशन मैच करती है तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें एरर दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखूंगा ओप डॉट ऐड एरर और यहाँ पे मैं लिख दूंगा लेट से पूरा ये मैसेज लिख देते हैं, ठीक है, if the stage is close won then close date should not be in future, ठीक है। If the if if the stage is closed won then close date should not be in future, ठीक है। और दूसरी हमारी कंडीशन क्या थी, दूसरी हमारी कंडीशन थी कि for opportunity with stage is close और ensure close date is in the past, ठीक है, इंश्योर करो कि जो क्लोज डेट है वो पास्ट में होनी चाहिए, ठीक है।
If close date with ensure close date is in the past, ठीक है, पास्ट में होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमारी जो अपॉर्चुनिटी की अगर जो स्टेज अगर वो क्लोज लॉट है तो उसकी जो डेट है वो पास्ट में होनी चाहिए, ठीक है। अगर वो पास्ट में नहीं है तो हमें एरर दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे पास्ट में हम कैसे चेक करेंगे, पास्ट में मतलब जो आज की डेट है उससे लेस देन होनी चाहिए, आज की डेट से लेस देन, आज की भी अगर डेट होगी तो भी हमें एरर दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं लिखूंगा इफ़, ठीक है, यहाँ पे मैं लिखूंगा इफ़, इसी को ही मैं यहाँ से इसको सारे को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, इसी को यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। यहाँ पे लिखूंगा if stage is equal to close lost है and opportunity dot close date is greater than equal to, ठीक है, यहाँ पे लिखूंगा ग्रेटर देन इक्वल टू, अगर आज की भी डेट है, ठीक है, और अपॉर्चुनिटी की जो स्टेज है वो क्लोज है तो भी हमें एरर दिखाना है। तो यहाँ पे लिखूंगा if if the stage is close lost, ठीक है, then the close date should not should be in the should be in past, ठीक है। और जो अगर इसके अलावा कोई और अगर इसके अलावा कोई और अपॉर्चुनिटी की जी स्टेज है, ठीक है, अगर इसके अलावा कोई और अपॉर्चुनिटी की स्टेज है तो उसके लिए क्या है, ठीक है, ensure close date is not older than one year from the current date for all opportunities, ठीक है। तो जो अगर इसके अलावा स्टेज नेम यहाँ पे कुछ और, अब अब मुझे स्टेज नेम चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब मुझे दूसरी और कोई भी अगर अपॉर्चुनिटी की स्टेज है उसके लिए मुझे क्या चेक करना है, जो अपॉर्चुनिटी की जो क्लोज डेट है वो एक साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे लिखूंगा close date is less than date dot today और यहाँ पे लिखूंगा माइनस थ्री सिक्सटी फाइव। तो ये क्या करेगा, जो आज की डेट है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, जो आज की डेट है उससे थ्री सिक्सटी फाइव डेज उसको पीछे तक चेक करेगा, मतलब आज से एक साल पीछे तक चेक करेगा। और अगर जो क्लोज डेट है आज से एक साल पीछे से भी अगर कम है, ठीक है, तो यहाँ पे हमें यहाँ पे हमें एरर देना चाहिए, यहाँ पे हम एरर देंगे कि the stage of the opportunity, the stage of the opportunity should not be older, should not be older than last one year, ठीक है। तो कुछ भी यार एरर मैसेज तो कुछ भी अपने हिसाब से जैसे भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। मेन तो ये है कि हमें कैसे इस क्राइटेरिया को जो है वो अचीव करना है, ठीक है।
Variable does not exist new OPP list, okay no issues, यहाँ पे सिर्फ एक स्पेलिंग मिस्टेक है, ठीक है। अब इसको सेव करता हूँ तो अब हमारा जो एरर वेरर है वो सब चला जाएगा, ठीक है, दैट इज़ गॉन, ठीक है। तो ये था हमारा, हमारे जो सारे क्राइटेरिया थे, ठीक है, वो यहाँ पे जो है वो हो चुका है। मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको यहाँ पे हम कमेंट में डाल देते हैं, ठीक है, जो भी हमारा क्वेश्चन था यहाँ पे मैंने ऐसे डाल दिया, ठीक है। तो सारा ही कमेंट हो गया, ठीक है, इसको ऐसे कर दिया हमने। तो अब चलिए इसको हम जो है वो इम्प्लीमेंट करके देखते हैं कि हमारा जो चल रहा है कोड की नहीं चल रहा। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा अपॉर्चुनिटीज़ पे जाऊँगा, ठीक है। सबसे पहले हम कोई एग्जिस्टिंग अपॉर्चुनिटी है उसको चेक करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं ऑल अपॉर्चुनिटीज़ करूँगा, लेट्स से ये कोई अपॉर्चुनिटी है जिसको एक काम करते हैं न्यू अपॉर्चुनिटी लेते हैं, ठीक है। और इसका नेम यहाँ पे दूंगा टेस्ट क्लोज, इसका नेम यहाँ पे मैं दे दूंगा टेस्ट क्लोज डेट, ठीक है। और इसकी जो अभी मैं क्या करता हूँ, लेट से इसकी जो स्टेज है वो मैंने प्रोस्पेक्टिंग रख दी, ठीक है, स्टेज जो है वो मैंने प्रोस्पेक्टिंग रख दी। अब जो हमारी कोई और अपॉर्चुनिटी है, मतलब जिसकी जिस जो स्टेज है वो क्लोज वन या क्लोज लॉस नहीं है, ठीक है, उसकी जो क्लोज डेट है वो आज से एक साल पुरानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे मैंने क्लोज डेट लेट से इसकी वन वीक, एक वीक पुरानी रखी, ठीक है। तो अब अगर मैं इसको सेव करूँगा तो ये सेव हो जानी चाहिए, ये हमें एरर नहीं देनी चाहिए, ठीक है, ये हमें एरर नहीं देनी चाहिए। तो ये जो है वो देखते हैं सेव होती है कि नहीं, होपफुली हो जानी चाहिए, ठीक है, सेव हो गई। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे इसको मैं एडिट करूँगा, ठीक है। मैं क्या करूँगा, इसको एडिट करूँगा और इसकी जो क्लोज डेट है वो मैं एक साल पुरानी डाल दूंगा यहाँ पे, एक साल पुरानी से भी पुरानी, मतलब लेट से मैंने एक नवंबर डाल दी, एक नवंबर 2023, ठीक है। तो ये आज क्या है, आज फोर्टीन्थ है, तो ये एक साल से ज़्यादा पुरानी होगी, ठीक है। तो अब ये हमें एरर थ्रो करनी चाहिए। अगर मैं इसको सेव करूँगा तो इसने हमें एरर थ्रो कर दिया, the stage of the opportunity should not be older than one year, ठीक है, ओल्डर देन वन ईयर। इसके अलावा हमारा और क्या आ, सीन था, और क्या था कि अगर हमारी जो स्टेज है वो क्लोज लॉस्ट है तो ensure close date is in the past, ठीक है। तो अगर वो पास्ट में होना चाहिए, अब पास्ट में कितनी भी पुरानी हो उसमें हमें कोई कंडीशन नहीं लगाई है, ठीक है, क्योंकि अगर अपॉर्चुनिटी की जो स्टेज है वो क्लोज लॉस्ट है, वो पास्ट में कितनी भी पुरानी है वो हमें एरर नहीं देगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अगर मैं इसको क्लोज लॉस्ट कर दूँ, पहले हम क्या करते हैं इसको क्लोज लॉस्ट करूँ और डेट में मान लो आज की डाल दूँ, ठीक है, डेट आज की डाल दूँ तो आज आज की जो डेट है वो पास्ट में नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं इसको सेव करूँगा तो इसने हमें एरर दिया, if the stage is close then close date should be in the past, should be in past, ठीक है। और पास्ट में अगर लेट से मैंने कल की डेट डाल दी या मैंने दो दिन पुरानी डेट डाल दी तो अब ये जो है वो सेव हो जानी चाहिए। इसको सेव किया तो अब ये आप देखोगे कि सेव हो चुकी है, ठीक है, अब ये सेव हो चुकी है, ठीक है। अब हम क्लोज वन वाली जो सिचुएशन है उसको, क्लोज वन वाली हमारी जो कंडीशन है उसको चेक करते हैं। तो अगर मैंने क्लोज वन किया, ठीक है, तो क्लोज वन में क्या था, for opportunity stage equal to close won ensure close date is not in the future, तो फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए, ठीक है, फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए। अगर मैं क्लोज वन किया और इसको अब मैं सेव करता हूँ, ठीक है, अभी ये सेव हो गई। क्यों सेव क्यों हो गई? क्योंकि जो क्लोज डेट है वो पास्ट में है, जो क्लोज डेट है वो पास्ट में, कंडीशन क्या है कि फ्यूचर में नहीं होनी चाहिए। अगर मैं इसको फ्यूचर में कर दूं, लेट्स से मैंने 21 कर दिया, 21 नवंबर, ठीक है, अब इसको सेव किया तो अब ये एरर देने लगे, if the stage is close won then close date should not be in future, ठीक है। और अगर मैं आज की डेट भी डालता हूँ, ठीक है, आज भी डेट, आज की डेट डालता हूँ तो ये चल जाएगा, क्योंकि जो आज है वो प्रेजेंट है, वो फ्यूचर में नहीं है। तो अगर मैं आज की डेट डालूँ तो यहाँ पे ये सेव हो गया है, आप देख चुके हैं ये सेव हो चुका है, ठीक है। तो हमारे जो सारे सिनेरियो हैं वो ठीक चल रहे हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ बेल आइकन को हिट कर देना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए। Thank you for watching.